जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, दिवाली का त्यौहार देश भर में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। दिवाली के आसपास पाँच पर्व मनाए जाते हैं। इनमें धनतेरस, नरक चतुर्दशी, दिवाली, गोवर्धन पूजा और भाई दूज मनाए जाते हैं। दोस्तों, जब चौदह साल का वनवास काटकर भगवान राम लंका नरेश रावण का वध करके अयोध्या वापस लौटे थे तो उन्हीं के वापस आने की खुशी में अयोध्या वासियों ने घी के दिए जलाए थे। इन्हीं की खुशी में ये त्यौहार मनाया जाता है। दोस्तों, मान्यता है कि जो लोग दिवाली के दिन माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं, उनको साल भर धन की कोई कमी नहीं रहती। लेकिन कई बार माँ लक्ष्मी की पूजा में भूल हो जाती है। जाने अनजाने कई ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं जिनसे माता लक्ष्मी नाराज़ हो जाती हैं। इसलिए लक्ष्मी की पूजा करते समय कुछ बातों को ध्यान में रखना बेहद ज़रूरी है। तो आइए जानते हैं कौन सी हैं वो बातें। नंबर एक, तुलसी को विष्णु प्रिया कहा जाता है और भगवान विष्णु की शालिग्राम स्वरूप से उनका विवाह हुआ है। इस नाते देवी लक्ष्मी की सौतन ये हैं। इसलिए देवी लक्ष्मी को कुछ भी अर्पित करते समय उसमें तुलसी और तुलसी मंजरी ना डालें, तुलसी के बीज जैसी चीज़ें ना डालें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी नाराज़ हो जाती हैं। नंबर दो, माँ लक्ष्मी सुहागिन है, इसलिए भूल से भी उन्हें सफ़ेद रंग के फूल ना चढ़ाएँ, सफ़ेद रंग की कोई चीज़ उन्हें ना चढ़ाएँ। माँ लक्ष्मी की पूजा करते समय माँ को केवल लाल और गुलाबी रंग के ही फूल अर्पित करें। नंबर तीन, लक्ष्मी पूजा करते समय आप कोशिश करें कि दीपक की ज्योत लाल रंग की हो। इसके अलावा दिए को भूल कर भी माँ लक्ष्मी के बाईं ओर नहीं रखना चाहिए, बल्कि दाईं ओर रखें। इसलिए भगवान विष्णु को दुनिया में रोशनी फैलाने का प्रतीक माना जाता है और माँ लक्ष्मी विष्णु भगवान की पत्नी है। इसलिए माँ लक्ष्मी की पूजा करते समय दिए को हमेशा माँ के बाईं ओर ही रखें। नंबर चार, माँ लक्ष्मी की मूर्ति को भूलकर भी सफ़ेद रंग की दरी पर ना रखें, यानी सफ़ेद रंग से जुड़ी कोई भी चीज़ ना तो माँ को अर्पित करनी है, ना ही सफ़ेद रंग के आसन पर माँ की मूर्ति को स्थापित करना है। साथ ही पूजा करते समय सफ़ेद या काले रंग की वस्तु का आप इस्तेमाल ना करें और ना ही खुद सफ़ेद या काले रंग के वस्त्र धारण करें। नंबर पाँच, दोस्तों माँ लक्ष्मी की पूजा के बाद प्रसाद को मंदिर के दक्षिण तरफ रखें। दिवाली का जश्न मनाने से पहले घर के सभी लोग एक साथ मिलकर माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना करें, गणेश जी की पूजा अर्चना करें और साथ ही माता लक्ष्मी और गणेश जी की आरती करना ना भूलें।
माता लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु की आरती आप ज़रूर करें। शास्त्रों के अनुसार माता लक्ष्मी भगवान विष्णु का साथ कभी नहीं छोड़ती हैं। जहाँ विष्णु होंगे, वहाँ देवी लक्ष्मी होंगी। इसलिए माता लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करना ना भूलें। तो दोस्तों, माता लक्ष्मी की पूजा करते समय इन पांच बातों का विशेष ख्याल रखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता दी दोस्तों।